दोस्तों वीमारी क्यां होता है मेरे भाई? जल्दी जानलो मेरे दोस्त नहीं तो आगे चल करके पच्ताना पड़ेगा तो चलिए इस कमाल के वीडियो को हम अभी अवर इसी वग सुरू करते हैं कि आप लोग जानले सवाल नमबर 1, मिर्गी की बिमारी क्या होता है, दोस्तो नहीं जानते हैं तो विडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मिरे भाई जरूर कीżej का कि ऐसे जनकारी हमेशा मिलती रहे दोस्तो इसका सही अंसर है ज्यादा नमक खाने से आयोडीन मिर्गी की बिमारी होती है इसलिए खराब आयोडीन नमक जो है वो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए और स्वत्सरी रख है सवाल नमबर दो गठिया कैसे ठीक होता है दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मिरे भाई जरूर कीजेगा कि ऐसी जंकारी हमेशा मिलती रहे दोस्तो इसका सई अंसर है गरम समान खाने से ठीक होता है गठिया की विमारी जैसे आंड़ा हो गया मीठ हो गया सरसो का तेल लर्सुन पका करके सुबह समला गाने से गठिया की विमारी जर से मीठी जाती है दोस्तो सवाल नमबर तीन जिनको दहिने अंग में लाकवा मार दिया है उनको कौन सा चीज जादा नहीं खाना चाहिए नहीं तो फीर मार सकता है दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो प्लेक चल को संस्क्राइब मेरे भाई जोरू की जेएगा दोस्तो इसका सही अंसर है नमक और गरम समान भूल करके भी नहीं खाना चाहिए नहीं तो जिनको दहिने अंग में लाकवा मार दिया है उनको फीर मार सकता है और आयोर्डी नमक जो है वो जीवन में कभी जादा नहीं खाना चाहिए सवाल नमबर चार खुन में कैंसर क्या होता है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो पर लाइक चैनल को सब्सक्राइए मेरे भाई जरूर कीजेगा कि ऐसी जनकारी हमेशा मिलती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है काचा केला का सबजी नहीं खाने से खुन में कैंसर जो है उपकर लेता है और बहुत सभी पैसा जो है उलग जाता है बदलवाने में खुन इसलिए दोस्तों काचा केला का सबजी जरूर खाएं आप लोग सवाल नमबर पांच पुजा पाट करने से क्या फाइदा मिलता है हम लोगों को दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सबस्क्राइब मेरे भाई जरूर कीजेगा दोस्तों इसका सई अंसर है घर में दुख बिमार कभी नहीं आती है इसलिए पुजा पाट जो है ओ करना सबसे जरूरी होता है जो लोग पुजा पाट नहीं करते हैं ओ आदमी जो है ओ दूखे को घेरे में परे रहते हैं हमेशा सवाल नमबर 6 इतना महंगाई क्या है आज कल दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो बोलाई एक चनल को सबस्क्राइब मेरे भाई जरूर कीजेगा कि ऐसे जनकारी हमेशा मिलती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है पैसा नहीं कमाने से महंगाई पैसा खूब कमाने चाहिए इसलिए महंगाई बर गई है पैसा नहीं कमाने के चलते इसलिए दोस्तों पैसा खुब कमाईए और जीवन जो है उस सुखी अनंदी बनाईए सवाल नमबर साथ लौकी का सब्जी खाने से क्या फायदा मिलती है शरीर में दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कीजेगा दोस्तों इसका सही अनसर है ठंधा जो है उलौका का सब्जी होता है शरीर ठंधा रखता है और कोई परकार की बीमारी ठंधी के ओजे से नहीं उत्पन होती है इसलिए लौकी का सब्जी जो है खुब खाना चाहिए सवाल नम्बर आठ फेफरा में छेद क्या होता है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कीजेगा दोस्तों इसका सही उंसर है खराब खाना खाने के कारण पीट में जो है ओ गरिस बनता है अगर गरिस बनने के कारण फेफरा में जो है ओ छेद हो जाता है इसलिए दोस्तों आप लोग से हाद जोर कोई कहूंगा कि कभी भी खराब खाना ना खाएं सवाल नमपर 9 रोज नहाने से कौन सा बिमारी नहीं होती है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कीजेगा आप ऐसे जनकारी मिलती रहे दोस्तों इसका सही अंसर है रोज नहाने से लाकवा की बिमारी और फारलिस की बिमारी दाद खाज खुजली एक जीमा की बिमारी कभी नहीं होती है इसलिए दोस्तों रोज नहाना चाहिए और पूजा पाठ रोज करना चाहिए दोस्तों सवाल नमबर दस खाना खाने से पहले क्या करना चाहिए दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरुद की जगा कि ऐसी जनकारी मिलती रहे दोस्तो इसका सही अंसर है खाना खाने से पहले पानी लेखर के जरूर बैठना चाहिए नहीं तो कभी-कभी गाला ऐसा पकर लेथा है कि आदमें बीमारी से उस समय क्या हो जाएगा कोई ठीक नहीं दोस्तो वीडियो पसंद आई तो लाइक से शेयर